सब्सक्राइब कीजिए theperfectclasses चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट video सबसे पहले देखने के लिए।
हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का आपके चैनल theperfectclasses में स्वागत है। Directorate of education GNCT of Delhi की worksheet number 39 डिस्कस कर रहे हैं बच्चों। CLASS6 की worksheet है, SCIENCE की 7 DECEMBER 2021 की टॉपिक है the living organism and their surrounding. ठीक है, तो हम पढ़ते हैं इसके बारे में। Is food the need of all living beings? क्या भोजन सभी सजीवों के लिए आवश्यक है? To ensure proper energy for growth of an organism they need to have food. तो बच्चों, सभी जितने भी प्राणी होते हैं, ठीक है, उनकी वृद्धि के लिए, उनके विकास के लिए क्या ऊर्जा की आवश्यकता होती है, इसलिए उन सभी को भोजन की आवश्यकता होती है। The same energy is needed to perform the other life process in them. और ऐसे ही किसी भी प्राणी को जीवन को बनाए रखने के लिए उसे एनर्जी अलग-अलग फॉर्म में लेनी पड़ती है, उसे ऊर्जा की आवश्यकता होती है। Plant also make their food through the process of photosynthesis. अब इसमें बता हुआ है पौधे जो होते हैं वो प्रकाश संश्लेषण के द्वारा अपना भोजन बनाते हैं। हम लोगों का अलग है भोजन बनाने का जो तरीका है, उनका अलग है। Do all living things, do all living beings reproduce their own kinds? क्या सभी जो प्राणी हैं, जो लिविंग बींग्स हैं, वो अपने जैसे ही, अपने जैसे ही बच्चों को या अपने जैसे ही प्राणियों को जन्म देते हैं? तो देखिए, हाँ बिल्कुल, all living beings reproduce young ones like them. प्रत्येक प्राणी जो होता है वो अपने ही जैसे बच्चों को जन्म देता है। जैसे बिल्ली अपने ही बच्चों, अपने ही जैसे बच्चों को जन्म देती है, कुत्ता भी, मनुष्य भी, ठीक है। The mode of reproduction is different in animal and plants. लेकिन प्रजनन का जो तरीका होता है जानवरों में और पौधों में वो अलग-अलग होता है। In animal some of them give birth to their offspring and some lay eggs. कुछ जंतु जो होते हैं वो अपने ही जैसे बच्चों को जन्म देते हैं, जबकि कुछ और दूसरे अंडे देते हैं। फॉर एग्जाम्पल, उदाहरण के लिए बर्ड्स ले एग्स, पक्षियाँ अंडे देती हैं, ठीक है, पक्षी जो होते हैं अंडे देते हैं। In plants they reproduce through seeds as well as through parts other than seeds, for example potato. तो लेके इसमें बताया हुआ है कि कुछ बीजों से, बीजों के द्वारा प्रजनन करते हैं कुछ पौधे, कुछ पौधे बीजों के अतिरिक्त दूसरे भागों से प्रजनन करते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल उदाहरण के लिए एक दिया हुआ है इसमें आलू, पोटैटो। तो अब यहाँ पर ये क्वेश्चन नंबर 1 आपको नोटबुक में करना है, तो आप ये क्वेश्चन लिखेंगे। क्वेश्चन नंबर 1, ये आपका क्वेश्चन नंबर 1 है, write the type of food these animal eat. आपको ये जो एनिमल दिए हुए हैं जानवर, इनके भोजन का प्रकार लिखना है कि वो कौन से प्रकार का भोजन खाते हैं। तो देखिए यहाँ पर एक कैट दिखाई गई है, बिल्ली, ये क्या खाती है? माउस, चूहा खाती है, आप लिख देंगे। यहाँ आंट दिखाई गई है, ये कैट है, मैं आपको बता देती हूँ। ये क्या है? आंट है, चींटी है। ये क्या खाती है? शुगर खाती है। ये क्या है? हिरन है, डियर, तो ये क्या खाता है? ग्रास खाता है। बस ये क्वेश्चन कर देंगे आप नोटबुक में। अब क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं, ये आपका क्वेश्चन नंबर टू है, ये कर लीजिए आप। इसके बाद इसमें दिया हुआ है name three living organism each who lay eggs and who give birth to young ones. आपको ऐसे तीन प्राणी लिखने हैं जो अंडे देते हैं या तो जो अपने जैसे बच्चों को जन्म देते हैं। तो इसमें आप लिख देंगे आंसर नंबर टू में, ये आपका आंसर नंबर टू हो जाएगा। हु ले एग्स जो अंडे देते हैं, लिख देंगे डक, बत्तख, पीजन, कबूतर, स्पैरो, चिड़िया। ठीक है। Who give birth to young one, जो अपने जैसे ही बच्चों को जन्म देते हैं, आप लिख देंगे लॉयन, डॉग, कैट, शेर, कुत्ता, बिल्ली। अब यहाँ पर ये क्या बताया हुआ है हमें, ये हमें सिर्फ बताया हुआ है, हम पढ़ लेते हैं। Have you observed how the living organism grow, क्या आपने ऑब्जर्व किया, अवलोकन किया है कि जो, अ, सजीव प्राणी होते हैं वो ग्रो करते हैं, बढ़ते हैं, उनमें वृद्धि होती है? तो हाँ बच्चों बिल्कुल। देखिए all living organism grow in size day by day, जितने भी सजीव प्राणी होते हैं वो दिन प्रतिदिन उनमें वृद्धि होती रहती है। Growth happens in the form of change in shapes and size of living organism, और ये वृद्धि उनमें आकार और आकृति में बदलाव के रूप में होती है। जैसे कि एक पौधा छोटा होता है, फिर उससे बड़ा, फिर उससे बड़ा, फिर उससे बड़ा होता चला जाता है। ठीक है, अब यहाँ पर एक क्वेश्चन और करना है आपको नोटबुक में। ये रहा क्वेश्चन नंबर थ्री। इसमें आपको क्वेश्चन दिया हुआ है name any five things in which you don't see growth. आपको पांच ऐसी चीज़ें लिखनी है जिसमें आप वृद्धि होते हुए नहीं देखते हैं। तो आप लिख देंगे फाइव, लिख देंगे अलमीरा, ठीक है, अलमीरा हो गई पहली, अलमारी, टेबल हो गई, मेज़, चेयर, कुर्सी हो गई, पेन हो गया, विंडो, खिड़की हो गई। ये पांच नाम लिख दीजिए तो आपकी worksheet कंप्लीट हो गई है। मिलते हैं नेक्स्ट video में। Thanks for watching.